पिछले वीडियो में हमने ट्रिविया क्विज की ये ऐप बनाना सीखा, जिसमें यूज़र को अलग अलग क्वेश्चंस मिलते हैं, उनके ऑप्शंस मिलते हैं और यूज़र क्वेश्चंस का जो भी आंसर देता है उसको फीडबैक मिलता है। इस ट्यूटोरियल को बनाने के लिए हमने वेरिएबल्स के बारे में सीखा और लिस्ट का जो प्रोग्रामिंग ब्लॉक है इसके बारे में सीखा। इस वीडियो में हम अपनी ऐप में और स्क्रीन्स डालना सीखेंगे। एक screen हम डालेंगे जो कि स्प्लैश screen होगा, यानी कि welcome screen होगा, जहां ऐप जब लॉन्च होगी तो यूज़र वहां पर आएगा। और एक और screen हम डालेंगे जिसमें हम score दिखाएंगे, फाइनल score, और उसके साथ कुछ फीडबैक देंगे, प्लस यूज़र को गेम दोबारा खेलने की ऑप्शन देंगे। तो सबसे पहले हम स्प्लैश screen बनाना सीखते हैं। इसके लिए जब हम पहला वीडियो बना रहे थे तब app Inventor में जो डिफ़ॉल्ट हमारे को screen मिलता है वो screen वन मिलता है, और हमने एक नया ऐड screen करके एक नया screen ऐड किया था जिसका नाम हमने रखा था क्विज। अब हम ये वापस screen वन को सिलेक्ट कर रहे हैं जो डिफ़ॉल्ट screen है और जो हमने ब्लैंक छोड़ दिया था। इस screen पर हम चाहते हैं कि हमारा जो welcome screen है या स्प्लैश screen है वो यहाँ पर आए। तो हमारे स्प्लैश screen का लेआउट इस किस्म का है, ऊपर टाइटल है, उसके बाद यहाँ पर कोई इमेज है और नीचे हमारे हम player को गेम स्टार्ट करने की ऑप्शन दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम डिज़ाइनर में जाके हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट्स लाके इस लेआउट को बनाते हैं। ये स्प्लैश पेज पर हमारी ऐप का टाइटल तैयार हो गया है। अब हम नेक्स्ट हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में कोई इमेज डालना चाहते हैं। मैं पिक्साबे डॉट कॉम में जाके क्विज़ के लिए इमेजेस ढूंढ रहा हूँ और यहाँ से जो भी इमेज आपको पसंद आती है या आप अपनी आ, कोई ग्राफिक डिज़ाइन सॉफ्टवेयर यूज़ करते हुए आप अपनी इमेज खुद भी डिज़ाइन कर सकते हो। मैं ये इमेज डाउनलोड कर रहा हूँ और इसको मैं यहाँ डालना चाहता हूँ। तो इसके लिए मैं मीडिया में जाके अपलोड फाइल कर रहा हूँ और ये फ़ाइल जो है हमारी अपलोड हो गई। अब मैं इस हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट को सिलेक्ट करते हुए यहाँ इमेज पे जाके यही जो हमने फ़ाइल अभी अपलोड करी है इसको ओके कर रहा हूँ। तो अब हमारा जो लेआउट है वो इस किस्म का लग रहा है। हम यहाँ पर एक बटन चाहते हैं जो कि यूज़र को स्टार्ट गेम की ऑप्शन दे। तो जो हमारा अब स्प्लैश screen का लेआउट जो है वो इस तरीके का लग रहा है। हमारे पास यहाँ पे टाइटल है, यहाँ पर एक इमेज है और यहाँ पर हमारे पास एक स्टार्ट का बटन है। अब हम इसको screen को प्रोग्राम करते हैं।
मैं यहाँ पे ब्लॉक्स में जा रहा हूँ। तो जो हमारा डिफ़ॉल्ट screen वन है, ये लॉन्च होगा जब हम अपनी ऐप शुरू करेंगे और हम यहाँ चाहते हैं कि जब player स्टार्ट क्विज़ दबाए तो हम उसको मेन जो क्विज़ का पेज है वहाँ लेके जाएँ। तो इसके लिए मैं ये जो हमने बटन बनाया स्टार्ट गेम बटन, इसको प्रोग्राम कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि when start game button dot click, मैं फिर कंट्रोल में जाके यहाँ से ला रहा हूँ ओपन अनदर screen name और हम क्या चाहते हैं कि यहाँ पर जो हमने पहले हमने बनाया था पेज क्विज जिसका नाम था वो खुल जाए। तो इसके लिए मैं टेक्स्ट में जाके एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला के यहाँ लिख रहा हूँ open the page called quiz और यहाँ पे स्पेलिंग एग्जैक्टली सेम होने चाहिए तो क्यू कैपिटल है यू आई जेड स्मॉल है तो मैंने वैसे ही क्विज यहाँ लिखा है। तो इसको हम टेस्ट करके देखते हैं कि ये हमारा लैंडिंग पेज है। यहाँ पे मैं स्टार्ट बटन का जो स्टार्ट क्विज का बटन जो है ये दबा रहा हूँ। तो ट्रिविया क्विज का हमने पहले बनाया था पेज, वो यहाँ पर आ गया है। हम अब क्या चाहते हैं कि क्विज जो है वो एक बार चले, उसके बाद हम जब सारे जो भी जितने भी हमारे क्वेश्चंस हैं वो आंसर हो जाएं, उसके बाद हम यूज़र को एक और screen में ले जाना चाहते हैं जहां पर कि हम उसको फाइनल score दिखाएंगे और ऑप्शन देंगे to play the game again. तो सबसे पहले हम score डालते हैं। score डालने के लिए हमें हमारे को एक और वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो मैं वेरिएबल्स में जाकर ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ, इनिशियलाइज अ वेरिएबल कॉल्ड, जिसको जिसका मैं नाम दे रहा हूँ score, और हम यहाँ पे इसकी वैल्यू सेट कर रहे हैं कि जब भी गेम शुरू हो तो इस score नाम के वेरिएबल की वैल्यू कर देना ज़ीरो। और उसके बाद जैसा हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हम इस प्रोग्रामिंग ब्लॉक में चेक कर रहे थे कि यूज़र ने जो ऑप्शन सिलेक्ट किया है क्या वो ठीक ऑप्शन है कि गलत ऑप्शन है। तो यहाँ पर जहाँ पर हम कह रहे हैं कि अगर ठीक ऑप्शन है तो हम फीडबैक दे रहे थे that's correct, well done. यहाँ पर जाकर हम चाहते हैं कि अगर उसने यूज़र ने आंसर ठीक दिया तो score नाम का जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू वन से बढ़ जाए, और अगर यूज़र गलत आंसर देगा तो score जो है वो उतना ही रहे। तो इसके लिए फिर मैं वेरिएबल्स में जाके कह रहा हूँ कि सेट, और यहाँ पर डाल रहा हूँ कि अगर ठीक आंसर है तो set the variable called score to, और हम क्या चाहते हैं कि score की जो वेरिएबल की जो वैल्यू है जो ज़ीरो थी, अगर आंसर ठीक है तो जो भी करंट वैल्यू है उसको वन से इंक्रीमेंट हो जाए। तो इसके लिए मैं फिर से मैथ्स में जाके मैं यहाँ से प्लस का ऑपरेटर ला रहा हूँ और हम यहाँ पर कह रहे हैं कि जो भी इस वक्त score नाम के वेरिएबल की वैल्यू है, वो लेना और उस पर जो है वन से उसको इंक्रीमेंट कर देना अगर आंसर ठीक है, और अगर आंसर गलत है तो कुछ कुछ नहीं करना। तो इस तरीके से अब हमारा, हम score को ट्रैक कर रहे हैं और हम ये चाहते हैं कि जो भी फाइनल score हो वो हमारे को एक नए पेज पर मिले। तो हम पहले एक और screen बना रहे हैं और हम इस screen का नाम दे रहे हैं गेम ओवर। और गेम ओवर screen में हम यूज़र को score दिखाना चाहते हैं, कुछ फीडबैक देना चाहते हैं बेस्ड ऑन फाइनल score क्या था, और ऑप्शन देना चाहते हैं to play the game again. तो सबसे पहले मैं गेम ओवर screen का जो लेआउट है उसको डिज़ाइन कर रहा हूँ। तो इसके लिए मैं फिर से वही लेआउट में जाके हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट्स ला रहा हूँ। तो ये हमारा प्ले अगेन का जो बटन है ये तैयार हो गया है। जहाँ हम score दिखाना चाहते हैं वहाँ पर मैं एक सबसे पहले एक लेबल डाल रहा हूँ। तो हमने अभी तक यहाँ पर एक ये स्पेसर का हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट डाला जो कि केवल ये ऊपर से थोड़ा सा हमें स्पेस देता है। फिर हमने एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट डाला जिसके अंदर हमने ये लेबल डाला your score, और उसके बाद हमने एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट डाला है और उसके अंदर हमने एक ये लेबल डाला है जो हमने अभी ब्लैंक टेक्स्ट रखा है, जिसका नाम हमने रखा है fin score final score label. यहाँ पर हम जो भी score है उसको यहाँ डिस्प्ले करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर एक कोई इमेज डालेंगे बेस्ड ऑन score क्या है। तो अगर यूज़र ने अच्छा score किया है तो हम कोई पॉजिटिव इमेज डालेंगे, और अगर अच्छा score नहीं किया है तो हम कोई और चीयर अप टाइप की इमेज डाल सकते हैं। और फाइनली हमारे पास यहाँ पर प्ले अगेन का बटन है। तो ये इमेज हम बाद में डालेंगे, हम पहले score के बारे में सीखते हैं। तो हमने इससे पहले वाले पेज पर, जो हमने इससे पहले क्विज़ का पेज बनाया था, वहाँ हमने ऑलरेडी score को ट्रैक किया है। पर app Inventor में जब हम एक नया पेज बनाते हैं तो अगर हमने यहाँ पर एक score नाम का वेरिएबल बनाया था, बट अब अगर मैं गेम ओवर वाले screen पर जा रहा हूँ और यहाँ जाके वेरिएबल्स में देखता हूँ तो मेरे पास जो हमने पहले जो वेरिएबल बनाया था वो वेरिएबल है ही नहीं। अगर मैं ये गेट वेरिएबल ला के देख रहा हूँ तो ये लिस्ट एम्प्टी है, तो वो जो score नाम का वेरिएबल है वो कैरी नहीं होता है। score नाम की वेरिएबल में जो भी फाइनल वैल्यू थी उसको अगर हम अपनी ऐप में किसी और पेज पर चाहते हैं तो उसके लिए हमारे को score को store करना पड़ता है। और app Inventor में हम अगर किसी भी डेटा को store करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे को यहाँ पर डिज़ाइनर पर जाकर नीचे एक स्टोरेज की ड्रॉअर मिलती है और हमारे पास app Inventor में कोई भी चीज़ को store करने के ये ऑप्शंस हैं।
हम अभी TinyDB, टाइनी डेटाबेस जो है, ये कंपोनेंट को हम यूज़ करेंगे score को store करने के लिए। और टाइनी डेटाबेस जो है वो आपकी जो फ़ोन की मेमोरी है उसमें अगर हमारा कोई भी वेरिएबल है, इस केस में score नाम का वेरिएबल, उसकी वैल्यू store कर लेगा। तो हम अपने पहले पेज पर जहाँ क्विज चल रहा था वहाँ पर भी टाइनी डेटाबेस डालेंगे और score की वैल्यू को सेव कर देंगे। और उसके बाद जो ये हम हमने नया पेज बनाया है गेम ओवर नाम का पेज, यहाँ पर हम टाइनी डेटाबेस से score जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू हम टाइनी डेटाबेस से लाएंगे। तो टाइनी डेटाबेस को यूज़ करने के लिए मैं पहले जो हमारा क्विज़ का screen था वहाँ जा रहा हूँ, जहाँ हम score को ट्रैक कर रहे थे। और मैं यहाँ पर स्टोरेज में जाके यहाँ से ये टाइनी डेटाबेस को ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। और टाइनी डेटाबेस जो है वो हमारे यूज़र इंटरफेस में नहीं आता, क्योंकि वो एक नॉन विजिबल कंपोनेंट है और वो हमारे यहाँ पर कंपोनेंट लिस्ट में आ गया है। तो अब हम इसको प्रोग्राम कर रहे हैं, तो मैं ब्लॉक्स में जा रहा हूँ और यहाँ पर जहाँ हम score को इंक्रीमेंट कर रहे थे कि अगर ठीक आंसर है तो हम score नाम के वेरिएबल की वैल्यू वन से इंक्रीमेंट कर रहे थे और अगर गलत आंसर है तो हम कुछ नहीं कर रहे थे। इस बारे जो हमारा लिस्ट व्यू का प्रोग्रामिंग ब्लॉक है, मैं यहाँ पर टाइनी डेटाबेस में जाके यहाँ पर हम कह रहे हैं कि टाइनी डेटाबेस में हमें एक वैल्यू store करनी है, तो मैं ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ, इसको यहाँ अटैच कर रहा हूँ और यहाँ हम कह रहे हैं कि call the tiny database one dot store value, और क्या वैल्यू store करना उसका हमारे को एक तो टैग देना है जिसके अंदर kind of a database field है जिसके अंदर हम जो भी वैल्यू सेव करना चाहेंगे वो वैल्यू सेव होगी, और एक हमारे को वैल्यू टू store कि वैल्यू store ही क्या करनी है उस टैग पर, वो हमारे को यहाँ डिफाइन करनी है। तो मैं यहाँ पर जाके फिर मैं टेक्स्ट में जाके एक, एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि जो हमारा score था कि एक टैग बनाना कॉल्ड score, और वैल्यू टू store क्या है, जो भी हमारे score नाम के वेरिएबल की वैल्यू है उसको store कर लेना। तो यहाँ पर हम कह रहे हैं कि टाइनी डेटाबेस में एक score नाम की फील्ड या टैग बनाना और उसमें जो भी ग्लोबल वेरिएबल score की वैल्यू है उसको store कर देना। तो इस तरीके से हमारी जो score की वैल्यू है वो हमने एक डेटाबेस में store कर ली है। अब मैं जो हमारा गेम ओवर screen है यहाँ जा रहा हूँ, जहाँ हमारे को ये वैल्यू कॉल करनी है। तो यहाँ जाके भी हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वेरिएबल में जाके हम एक वेरिएबल बनाएंगे score, और हम यहाँ कह रहे हैं कि इसकी इनिशियल वैल्यू क्या हो, जो हमारे हमारे को यहाँ पर भी ये टाइनी डेटाबेस का कंपोनेंट ऐड करना पड़ेगा इस पेज में। तो मैं वापस डिज़ाइनर में जाकर यहाँ से एक टाइनी डेटाबेस यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ, जो हमारी कंपोनेंट कंपोनेंट लिस्ट में ऐड हो गया। और अब मैं जाके ब्लॉक्स में जाके कह रहा हूँ कि initialize the variable called score to, और मैं यहाँ टाइनी डेटाबेस में जाके कह रहा हूँ वहाँ हमने store करी थी, store value function use किया था। अब हम यहाँ पर गेट वैल्यू कह रहे हैं और हम कह रहे हैं कि गेट दी वैल्यू, और हमने जो टैग बनाया था वहाँ पर वो था score. तो हम कह रहे हैं कि वो जो टैग score की वैल्यू है वो ले आना। और ये जो कह रहा है कि value if tag is not there, that means कि अगर फॉर एनी रीज़न हमारी फ़ोन की मेमोरी में ये वेरिएबल नहीं सेव हुआ तो क्या करना है कंप्यूटर को, वो हमें यहाँ बताना है। तो मैं वहाँ अभी हम सिंपली कह देते हैं कि अगर नहीं मिला वो वैल्यू तो उसको ज़ीरो कर देना। ये मोस्ट लाइकली नहीं होगा, ये तभी होगा अगर फ़ोन में वैल्यू सेव करने के लिए उस डेटाबेस में कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो हमने ये कह दिया यहाँ पर इस पेज पर, तो हमारे को score की वैल्यू मिल गई है। और अब हमने यहाँ पर जो ब्लैंक फील्ड बनाई थी, हम चाहते हैं कि इसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाए। तो इसके लिए हम कोड लिखते हैं। तो हम यहाँ पर सबसे पहले कहना चाहते हैं कि जब ये screen इनिशियलाइज होगा तो हम गेम ओवर में जाके हम ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं कि when game over नाम का screen डॉट इनिशियलाइज, तो क्या करना कि हम चाहते हैं कि इसमें जो हमने यहाँ पर फिन score लेबल बनाया था इसमें हम इसका टेक्स्ट डिफाइन करना चाहते हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि set the final score label text to, और अब हमने हमने टाइनी डेटाबेस से वो जो हमने पहले store किया था score उसको हम लेकर आए हैं। तो अब हम केवल ये चाहते हैं कि यहाँ से जो भी ये score नाम का ये हमारा वेरिएबल था इसकी वैल्यू जो है वो डिस्प्ले कर देना। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं क्विज़ के पेज पे जा रहा हूँ और हम यहाँ पर आंसर करते हैं कि पहला क्वेश्चन इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी, दूसरा क्वेश्चन इसका राइट आंसर है स्वामी आर के नारायण, और तीसरा क्वेश्चन है इसका आंसर है, करेक्ट आंसर है अमृता प्रीतम। यहाँ पर हमने, अगर हम अभी यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे तो ऑब्वियसली वो रिपीट हो जाएगा, पर अभी हमारा, हम केवल अपना score वाला वेरिएबल टेस्ट कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर अब गेम ओवर screen में जा रहा हूँ।
और हमारे को यहाँ पर ठीक वैल्यू मिल गई, क्योंकि हमारे तीन क्वेश्चंस की हमने ठीक आंसर किया तो हर का एक एक पॉइंट, तो फाइनल score जो था वो थ्री आ गया है। तो ये जो हम हमने अभी कोडिंग करी है ये ठीक काम कर रही है। हम इसको सेंटर अलाइन वगैरह कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे डिज़ाइनर में जाकर फिन स्कोर लेबल में हम यहाँ कह देते हैं अलाइन द टेक्स्ट सेंटर, और इसके हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में भी कह देते हैं कि ये सब सेंटर अलाइंड है। तो अब अगर मैं देख रहा हूँ तो ये हमारा ठीक डिस्प्ले हो गया, योर score is three. अब मैं वापस हमारा जो क्विज का पेज था उस पर जा रहा हूँ और यहाँ पर जाके मैं ये आ, पिछली बार हमने यहाँ पर ये डाल दिया था set global index back to one. इसके बदले हम कह रहे हैं कि जब जब इंडेक्स नाम के वेरिएबल की जो लेंथ है वो greater than the length of the list called questions, कि जब इंडेक्स जो है उसकी value length of list called global question से ज़्यादा हो जाए तब हम चाहते हैं कि हम यूज़र को नेक्स्ट पेज में भेज दें, जो हमारा ये जो हमारा पेज है कॉल्ड गेम ओवर, और इसको एग्जैक्टली राइट स्पेल करना है। तो यहाँ पर जाके हम कंट्रोल में जा जा रहे हैं और कंट्रोल में हम ला रहे हैं ओपन अनदर screen, और हम यहाँ पर एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला के एग्जैक्टली जो हमने screen का नाम दिया था गेम ओवर, जिसमें जी और ओ जो थे वो कैपिटलाइज थे, ये ये हम कर रहे हैं। अब अगर मैं फिर से टेस्ट करता हूँ तो मैंने कहा महात्मा गांधी, लेट्स से मैंने यहाँ गलत आंसर दिया और यहाँ ठीक आंसर दिया, तो ये नेक्स्ट screen में आ गया। पर यहाँ पर हमारे को ये एरर मिल रहा है कि लिस्ट का नेक्स्ट आइटम लाने की अटेम्प्ट कर रहा है जो कि है नहीं, तो इसलिए ये एरर आ रहा है। तो इसको ठीक करने के लिए हम वापस क्विज पे जाते हैं, जहाँ हम कह रहे हैं कि इंडेक्स नाम के वेरिएबल की वैल्यू जब greater than length of the list of questions हो जाए तो एक नया screen खोलना गेम ओवर। हम इससे पहले यहाँ पर ग्लोबल इंडेक्स को रीसेट कर देते हैं कि जो इंडेक्स नाम का वेरिएबल है ये इसकी वैल्यू बैक टू वन हो जाए, और उसके बाद यूज़र को हम दूसरे screen में ले जाएंगे। तो ये करने के लिए हम वेरिएबल्स में जा रहे हैं, हम यहाँ से सेट वेरिएबल की कमांड ला के यहाँ सिलेक्ट कर रहे हैं set the variable called index to, और हम चाहते हैं कि इसकी वैल्यू जो है वो वापस वन हो जाए। इसके बाद अगर हम इस वाले पेज में ये जो हमने प्ले अगेन का बटन था हम इसको प्रोग्राम कर देते हैं कि हम ऑप्शन ये दे रहे हैं कि अगर यूज़र ये दबाएगा तो हम क्विज को रीस्टार्ट कर देंगे।
तो इसके लिए मैं गेम ओवर वाले पेज में हूँ और यहाँ जाकर जो हमने अभी बटन बनाया था मैं उसको सिलेक्ट कर रहा हूँ, रीस्टार्ट गेम बटन, और मैं यहाँ कह रहा हूँ when restart game button is clicked. तो जब गेम रीस्टार्ट हो रहा है हम यूज़र को एक और screen में ले जाना चाहते हैं, तो मैं कंट्रोल में जाके यहाँ से ला रहा हूँ फिर से कि ओपन अनदर screen name, एक एम्प्टी स्ट्रिंग, और यहाँ पर अब हम जिस भी screen में उसको वापस भेजना चाहते हैं यूज़र को, हम वहाँ ला सकते हैं। तो या तो हम जो हमारा क्विज़ का screen था वहाँ ले जा सकते हैं, या back to the welcome screen जो हमारा screen वन था वहाँ ले जा सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे screen वन पे ले जा रहा हूँ, तो एग्जैक्टली यही लिखना है यहाँ पर। तो मैंने एस कैपिटल screen one ये लिखा और इसको हम टेस्ट कर रहे हैं। तो मैंने प्ले अगेन का बटन दबाया तो मेरे पास ये आ गया, और फिर मैं स्टार्ट क्विज कह रहा हूँ तो मेरे पास ये आ गया। मैं इसका राइट आंसर दे रहा हूँ, इसका भी राइट आंसर दे रहा हूँ और इसका मैं रॉन्ग आंसर दे रहा हूँ, तो मुझे score मिल गया टू। और फिर मेरे पास फिर से ये प्ले अगेन आ गया, और अगर मैं इसको दबाऊँगा तो हमारा क्विज़, हम स्प्लैश screen पे वापस आ जाएंगे और दोबारा क्विज़ स्टार्ट करने की यूज़र को ऑप्शन मिल जाएगी। अब हम एक बस एक फाइनल चीज़ बनाते हैं कि जो हमारा फीडबैक screen है, जहां हम अभी केवल score दिखा रहे हैं, अगर हम वहां पर score के अलावा कुछ और विजुअल फीडबैक भी देना चाहते हैं बेस्ड ऑन the score, तो वो हम कैसे दे सकते हैं। तो मैं वापस गेम ओवर की screen में जा रहा हूँ। हमने यहाँ पर फाइनल score डिस्प्ले किया और हम यहाँ पर अब एक if then की कंडीशन लाके करना चाहते हैं कि अगर score एक सर्टेन वैल्यू से ऊपर हो तो कुछ और हम कोई विजुअल फीडबैक देंगे, और अगर कम है तो कुछ और विजुअल फीडबैक देंगे। तो यहाँ पर हम कह रहे हैं वेरिएबल्स में जाके हम कह रहे हैं कि जो score नाम का वेरिएबल था अगर उसकी वैल्यू, तो हम मैथ के ऑपरेटर्स में जाके वो वैल्यू चेक करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ से ये ला रहा हूँ कि if it is greater than, तो if the final score is greater than, और आपकी मर्ज़ी है कि आप यहाँ पर क्या वैल्यू कहना चाहते हो कि is a good performance. तो हमारे तीन ही क्वेश्चंस हैं, तो मैं कह रहा हूँ कि अगर value is greater than one, यानी कि जो फाइनल score है वो टू या थ्री है, तब हम कुछ पॉजिटिव फीडबैक यहाँ देना चाहते हैं, पॉजिटिव विजुअल फीडबैक देना चाहते हैं। तो मैंने एक ग्राफिक डिज़ाइनर सॉफ्टवेयर में ये दो इमेजेस बनाई हैं, एक जो कहती है oops you need to brush up your knowledge, यानी कि अगर score कम है तो, और एक है well done you are a trivia master.
ये इमेजेस आपने जहाँ पर भी आप बनाओ या ऑनलाइन कहीं से डाउनलोड करो, ये जहाँ पर भी सेव्ड हैं, हम उसको यहाँ पर अब अपलोड कर रहे हैं। तो मैं डिज़ाइनर में जाके यहाँ पर कह रहा हूँ कि अपलोड अ फाइल, और ये दोनों फाइल्स को मैं चूज़ करके अपलोड कर रहा हूँ। तो ये दोनों हमारी जो फाइल हैं ये अपलोड हो गई हैं। और अब हम क्या चाहते हैं कि ये जो हमने यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट डाला था, मैं यहाँ पर जाकर ड्राइंग एंड एनिमेशन में जाकर एक कैनवस जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ इसकी हाइट जो है वो ऑटोमेटिक हो। और अब इसके मैं प्रो, प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि अगर score जो है वो ग्रेटर देन वन हो, जो कि हम कह रहे हैं is a good score because out of three questions user को दो क्वेश्चन ठीक मिले हैं, दो आंसर यूज़र ने ठीक दिए हैं, तो यहाँ पर हम क्या चाहते हैं कि ये जो हमारा कैनवस हमने अभी डाला कैनवस वन, इसके प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स में जाके हम इसका जो बैकग्राउंड इमेज है वो चेंज करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ से ये सेटर ला रहा हूँ कि set the canvas one background background image to, और यहाँ पर हमारे को जो हमने फाइल अभी अपलोड करी है वो डालनी है। ध्यान देने वाली बात क्या है कि उस फाइल का जो भी हम हमने नाम दिया था वो एग्जैक्ट वही होना चाहिए। तो हमने हमारी फाइल का एग्जैक्ट नाम ये था well done trivia dot J P G, और इसमें डब्ल्यू डी और टी कैप्स थे, तो ये एग्जैक्टली सेम नाम आना चाहिए। तो हम कह रहे हैं कि अगर score अच्छा होगा तो बैकग्राउंड इमेज ये डाल देना, और हम फिर कहना चाहते हैं कि अगर अच्छा नहीं होगा तो क्या करना। तो यहाँ पर हम जो हमारा ये इफ देन म्यूटेटर ब्लॉक है इसको जाके इसका गियर कर रहे हैं और हम यहाँ से एल्स की कंडीशन ला रहे हैं, एल्स इफ नहीं एल्स की, इसको हम ऐड कर रहे हैं। और हम यहाँ इसको डुप्लीकेट करके हम कह रहे हैं कि अगर जो score है वो कम हो तो क्या करना, हम चाहते हैं कि बैकग्राउंड इमेज जो हमारी थी दूसरी वाली वो यहाँ डिस्प्ले हो जाए। तो वो हमारी एग्जैक्टली जो थी वो ये थी oops dot dot J P G. तो हम इसको अब टेस्ट करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पर वापस screen वन पे जाता हूँ। ये हमारा स्प्लैश screen हमारे को मिला। तो मैंने यहाँ कहा स्टार्ट स्टार्ट क्विज, मैंने यहाँ पे सारे ठीक आंसर दिए। और अब जब मैं थर्ड क्वेश्चन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दबा रहा हूँ तब हम इस फाइनल score का जो हमारा screen है इस पे आ रहे हैं, और score क्योंकि थ्री है तो हमारे को ये वेल डन वाली इमेज मिल रही है। इसका लेआउट अभी हम ठीक कर देंगे। अभी हम एक बार और टेस्ट करते हैं, तो हम प्ले अगेन कर रहे हैं।
और प्ले अगेन पर जाकर हम कह रहे हैं कि स्टार्ट द क्विज़. इस बार हम गलत आंसर देते हैं, पहला आंसर इनकरेक्ट, और मान लो मैं एक आंसर ठीक देता हूँ और फिर थर्ड आंसर मैं फिर से गलत देता हूँ, तो मेरे को score मिला वन और मेरी ये जो ऊप्स की इमेज थी वो डिस्प्ले हो गई। अब हम इसका केवल जो लेआउट है इसको ठीक कर देते हैं, फंक्शनैलिटी जो है वो सब ठीक चल रही है। तो अब हमारा जो लेआउट है वो भी यहाँ पर ठीक हो गया है। तो हम फाइनल टेस्ट करके देख सकते हैं। हमारा ये स्प्लैश पेज है जहाँ पर हमारे को टाइटल मिल रहा है, कोई इमेज मिल रही है और एक स्टार्ट क्विज़ का बटन मिल रहा है। जब हम स्टार्ट क्विज़ दबाते हैं तो हमारे पास ये screen आता है जहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे। इसमें यूज़र आंसर देता है, आंसर के साथ उसको फीडबैक मिलता है और बेस्ड ऑन कि आंसर ठीक दिए हैं कि कितने आंसर ठीक दिए हैं उस हिसाब से फाइनल score पता चलता है और फाइनल score के बेसिस पर हम कोई इमेज डिस्प्ले करते हैं और प्ले अगेन की ऑप्शन देते हैं। तो I hope आपको ये क्विज़ बनाने की ऐप पसंद आई।